स्वागत है आपका all India anganwadi news channel में। दोस्तों आपको बता दूं, अगर आप सच्ची खबरें पाना चाहते हैं दोस्तों, आंगनबाड़ी की हो या अन्य कोई खबरें, तो दोस्तों यहां से चैनल को अपने सब्सक्राइब कर लें और अपनी नोटिफिकेशन बेल भी दोस्तों ऑन कर लें ताकि आपको हर अपडेट।
दोस्तों पहले तो मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहूंगा कि ये वीडियो आप आज पूरा पूरा देखना। मैं क्यों कहना चाहता हूं, क्योंकि आज मैंने जो कल वीडियो बनाया था उसको लेकर के बहुत से कमेंट आ रहे हैं, और तो और ये जो पत्र मुझे आज मिल चुका है वो आप लोगों के 21 तारीख को होने वाली वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए ही है। यहाँ पे जो ये भेजा गया है निदेशक के द्वारा, और ये निदेशालय से दोस्तों लेटर आया है मेरे पास, और अब जाके कहीं ना कहीं जितना भी भरोसा कहते थे नहीं हो रहा है, आप लोग कहते थे कैसे मान लें सरकार ये सब करेगी सम्मेलन और ये सब बार बार कह चुकी है, लेकिन अब मैं कहना चाहूंगा आप 100% के लिए तैयार हो जाएं। मैं कह रहा हूं ना, हमेशा सच्चाई को लेकर के अगर आगे बढ़ता हूं, बताता हूं, तो वो चीजें हमेशा सच होती हैं। और आज मैं कह रहा हूं कि 21 तारीख को आपका मानदेय बढ़ेगा और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए, क्योंकि अब यहाँ पे मेरे पास जो सरकार की तरफ से, निदेशक की तरफ से, उत्तर प्रदेश लखनऊ के शासन की तरफ से ये हमारे पास लेटर आ चुका है जारी होकर के। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं 19 तारीख को ये कल निर्गत किया गया है, तो ये शाम को आ गया था, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे। तो इसको मैं पूरा बताऊंगा यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, पहले तो आपको यही बता दूं, फिर उसके बाद में हम अन्य चीजों पर भी दोस्तों चर्चा करेंगे, और तो और दिल्ली को लेकर के जो बहनें दो दिन से धरने पर थी उनके बारे में भी हम बताएंगे। तो यहाँ पे लिखा हुआ निदेशक सूचना एवं जनसंपर्क विभाग उत्तर प्रदेश लखनऊ सेवा में समस्त जो आपका उपनिदेशक हैं, सूचना यहाँ पे लिखी हुई है कि विषय में क्या है, माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा दिनांक 21 फरवरी को जनपद लखनऊ में आयोजित आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों के कार्यक्रम के सजीव प्रसारण का अवलोकन, यानी कि वही वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग जिसको बोलते हैं, उसको टीवी के माध्यम से ब्लॉक स्तर पर आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों को कराए जाने के संबंध में। एक बात याद रखना, मैंने कल भी वीडियो में कहा था कि सभी बहनों को लखनऊ नहीं जाने की जरूरत होगी, क्योंकि वहां पे इतनी भीड़ नहीं वो जमा कर पाएंगे, तो अपने अपने ब्लॉक पर और बहनों को भी इससे परेशानी होगी। तो मैं समझता था चीजों को, मैंने कल ही कह दिया था, देख लेना बहनों को उनके ब्लॉक पर बताया जाएगा और बुलाया भी जाएगा, इसके लिए उनको सुपरवाइजर वगैरह फोन करेंगे खुद ही। तो आप लोग तो सजग हो चुके हैं क्योंकि आप मुझसे जुड़े हैं, मेरे पास तब तक जानकारी आ जाती है जब तक वहां सुपरवाइजरों तक जानकारी पहुंचेंगी भी नहीं। आप समझ रहे हैं चीजों को, सच्चाई को लेकर के मैं आगे बढ़ता हूं तो सच्ची खबरें देता हूं, तो वहां पे सच्चाई ही होगी, आपको खुद ही फोन आएंगे और देख लेना, आपको जाना पड़ेगा। और उम्मीद करते हैं आप लोग जाइए और अच्छे से जाइए, वहां पे देखिए वहां पे क्या मुख्यमंत्री जी बोलते हैं, क्योंकि बहुत से लोगों के घरों में अभी टीवी वगैरह नहीं है तो वो लोग भी नहीं देख पाते हैं, और उसके लिए सरकार जो है पैसा भी देती है। यहाँ पे आप देख रहे हैं इस कार्यक्रम के प्रचार प्रसार हेतु प्रति विकास खंड रुपया पांच हजार जो है इतने का बजट जो आवंटित किया जा रहा है। आप सब चीजों को देख रहे हैं और आज बहुत खुशी हो रही है मुझे। तो आइए अब आपको हम टोटल जो हमारे यहाँ पे लिखा हुआ वो पढ़ के बता देते हैं, उसके बाद में आपको हम कुछ सच्चाई बताते हैं और कुछ चीजें बताते हैं कि कैसे कैसे लोग इस टाइम पे हैं और क्या क्या उंगलियां उठा रहे हैं। दिनांक 21 फरवरी को माननीय मुख्यमंत्री जी जनपद लखनऊ में प्रातः 10 बजे, आपको टाइम भी पता होना चाहिए, इसीलिए मैं कहता पूरा वीडियो देखा करें। मैं बोलता भले ही ज्यादा हूं लेकिन मैं बोलता तो तभी हूं ना जब मुझको सच्चाई देनी होती है आप लोगों तक। तो 10 से 12 बजे तक आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों के एक महत्वपूर्ण कार्यक्रम में भाग लेंगे।
तथा उन्हें संबोधित भी करेंगे। इस कार्यक्रम का सजीव प्रसारण प्रातः 10 बजे से 12 बजे तक दूरदर्शन द्वारा कराया जाएगा। तो जो लोग टीवी के सामने होंगे, दूरदर्शन चैनल खोल लेना 10 से 12 के बीच और आप देख सकते हैं सजीव प्रसारण का अवलोकन प्रदेश के समस्त ब्लॉक कार्यालयों में जो उनके सभागार में आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों को कराए जाने का भी निर्णय लिया गया है। और ये चीज आप देख सकते हैं, ये सरकारी लेटर है, आप यहाँ पे देख रहे हैं और निदेशक के द्वारा सूचना भेजी गई है। इस संदर्भ में निर्देशित किया जाता है कि आप प्रत्येक ब्लॉक में टीवी स्थापित कराएं तथा जो आपका खंड विकास अधिकारी व मुख्य विकास अधिकारी से संपर्क कर ऐसी जो व्यवस्था है वो बनाएं कि सभी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता इस सजीव प्रसारण को देख सके। इस अवसर पर संबंधित ब्लॉक के लोक कल्याण मित्र भी अनिवार्य रूप से उपस्थित रहेंगे। लोक कल्याण मित्र कार्यक्रम आयोजन के फोटोग्राफ्स मोबाइल से लेकर के अपने ग्रुप में दोस्तों सब डालेंगे। ये सभी चीजें देख रहे हैं क्योंकि हमारी जनता को भी भरोसा होना चाहिए, ये बहुत बड़ी चीज है, उसको समझने लायक है। क्योंकि अगर मान लीजिए मुख्यमंत्री जी बढ़ा देते सिर्फ वहां पे कह करके और किसी को बुलाया भी ना जाए तो ऐसे में किसी भी कार्यकर्ता को पता नहीं चलेगा। और जो बहुत से लोग बराबर धरनों पर ले जाने के लिए बैठे रहते हैं कि चलिए आपको, और, और उससे भी बढ़कर के ये बात कि सौ रुपए दो सौ रुपए बहनों से ऐंठते रहते। आज मैं ये वीडियो कहना चाहूंगा, एक भी पैसा संगठनों को आप नहीं देंगी, न पांच रुपए से लेकर के सौ रुपए कुछ भी नहीं देंगी, एक भी पैसा संगठनों को नहीं देंगी, क्योंकि इनकी बहुत से संगठनों की वजह से आज वो ऐसी स्थिति उनकी बनती चली आई है। पैसे बढ़ते नहीं है, बढ़ाने के लिए कुछ जोर नहीं कर पाते। बहुत सी बहनें ऐसी हैं संगठन में जो कटाने के लिए बैठी रहती हैं, हमेशा इनके पैसे फरवरी माह का काट लो, ऐसी ऐसी चीजें निकाल के देती रहती है जो बिल्कुल ही न्याय के जो है पक्ष में नहीं होती हैं। आप समझ रहे हैं चीजों को। तो मैं यहाँ पे कहना चाहूंगा कि अपने वहां ब्लॉक पे बुलाया जाए, जाइए अच्छे से देखिए। और मैं फिर कहता हूं, भरोसा जिस पर होता है उसी सरकार से जनता गुहार लगाती है। मुझे बीजेपी सरकार पर भरोसा था कि हम अपनी मांगों को उठाएंगे और सरकार इन मांगों को मानेगी। यहाँ पे मैंने बराबर छह महीने सात महीने से सुबह शाम आवाज उठाई और आज आप देख रहे हैं यहाँ पे चीजों को खुद ही आपके सामने नतीजे आ रहे हैं। तो मैं ज्यादा कुछ इस विषय में नहीं कहना चाहूंगा क्योंकि मैं कर्म करता हूं और फल मुझे खुद ही ऊपर वाला देगा। और और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ये जो मेहनत थी ये हमारी ही नहीं है, सभी बहनों की है, उत्तर प्रदेश की जो लाखों बहनें उनकी मेहनत है और उनकी मेहनत आज ये शायद रंग कल लाए, क्योंकि कल 21 तारीख को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग होना तो पक्का ही है। रही बात मानदेय की, क्योंकि मानदेय पर आपको मैं बता दूं, ये पत्र आप देख सकते हैं और इस पत्र को मैं डाल दूंगा अपने फेसबुक पेज पर, तो वहां से भी लोग अपना डाउनलोड कर सकते हैं या ले सकते हैं। और यहाँ पे एक चीज और, यूट्यूब पर भी आपको मिल जाएगा, कम्युनिटी में मेरे जाइए, वहां पे मैं इसको पोस्ट कर दूंगा। और ये देखिए, ऐसे हमारे भाई लोग सूचना भी देते रहते बराबर। यहाँ पे देखिए, आज तक सूचना दिनांक इक्कीस तारीख को जो है आंगनबाड़ी कर्मचारियों के मानदेय वृद्धि की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग लोक भवन लखनऊ में समय 11 बजे से 12 बजे के बीच जो है माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा भाजपा प्रदेश अध्यक्ष जी द्वारा किया जाएगा, जिसमें केवल 500 आंगनबाड़ी बहनों के बीच होगा। शेष जो आंगनबाड़ी बहनें अपने जिले व ब्लॉक स्तर के कार्यक्रम में भाग लेंगी। लेकिन ये जो लेटर आपको दिया ये ऑफिशियली है, सरकार की तरफ से है। आप लोगों को जो एक तरह से न्यूज़ चैनलों के माध्यम से सब कुछ प्रसारित करने के लिए, बहनों को पहले ही अवगत कराने के लिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, और इसको देख करके मुझे बस भरोसा हुआ है। अन्यथा ऐसे मैं चाहता था सम्मेलन ऐसे ना हो, क्योंकि बहुत से संगठन लूटने के लिए आंगनबाड़ियों को बैठे रहते हैं। वो हमेशा इसी फिराक में रहते हैं कि कैसे ना कैसे हम सौ दो सौ रुपए करके धरनों के नाम पर हर महीने धरने चलते हैं तो लूटते रहते हैं लोग और शोषण होता रहता है। ये शोषण रुक जाए इसीलिए ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग जरूरी थी, जिसमें किसी का शोषण नहीं होगा और मुख्यमंत्री जी अपनी बात रखेंगे। और जनता भी मैं चाहता हूं कि उनकी बात को अच्छे से सुने, क्योंकि हर सरकार, मैंने आपको बहुत बार कहा, हमारी सरकार जो सत्ता में है हम उसी से उम्मीद रख सकते हैं। विपक्ष को पकड़ना जरूरी होता है, लेकिन विपक्ष पर फूलना जरूरी नहीं होता। यानी कि विपक्ष कह दे कि इस सरकार को हटाइए, हम आ जाएंगे तो हम कर देंगे। जब वो पहले थे तब नहीं कर पाए तो वो बाद में क्या करेंगे, खुद ही सोचिए चीजों को। तो अब जो सरकार है उससे हम मांगे करते रहते हैं और हमारी कभी ना कभी तो मांगे पूरी होती है। आज ये मांगे कल इक्कीस तारीख को पूरी होंगी। रही बात पैसे बढ़ने की, सबसे बड़ा और सबसे बड़ा सवाल यही है। लोगों का कहना कि कितना बढ़ेगा। यहाँ पे कमेंट भी कल के आप देख रहे हैं, मैं इनको पढ़ नहीं पाऊंगा, यहाँ पे बहुत से लोगों के हैं और मैं जो बातें वो बताना चाहता हूँ। लोग कहते हैं कि कितना सर मानदेय बढ़ेगा। ये मुद्दा मैंने कब से आप लोगों को बताया, कम से कम पाँच महीने से हूँ या छह महीने से मैं बराबर कह रहा हूँ कि किसी को नहीं पता है, ना कोई संगठन का बहने जानते कितनी बार वार्ता की गई मुख्यमंत्री जी से, लेकिन ये बात उन्होंने नहीं बताई। और वही बात मैं आपको बता रहा हूं सही सही कि उन्होंने जब बताया ही नहीं है तो किस आधार पर मैं कह दूं। लोग कहते हैं अपने हिसाब से बता दीजिए सर, आपके हिसाब से कितना लग रहा है। मैं हिसाब लगा के ऐसा कुछ भी नहीं कहना चाहता हूं जो वहां पे गलत निकले, और जिससे मान लीजिए हम हिसाब लगा के बता दें कि इतने रुपए मान लीजिए ज्यादा अगर हो गए वहां पे कम बढ़ा, तो फिर बहनों की जो भावनाएं हैं वो मुझ पर हावी होंगी, वो सोचेंगे ये झूठ बोल रहा है। तो झूठ वाला हम कोई सिस्टम जब हम रखते ही नहीं है, हमेशा जब सच्ची खबरों के लिए हम जाने जाते हैं, आप सब जानते हो, तो फिर हम कैसे इन तोल मोल के चीज़ों को बता दें बाकी लोगों की तरह। तो मैं चाहता हूं इक्कीस तारीख तक इंतजार करिए और झूठ यहाँ पे नहीं चलेगा और झूठ को लेकर हम कुछ भी कहना भी नहीं चाहते हैं। यहाँ पे बहुत सी कमेंट है, ये देखिए आस्था न्यूज जो एबीपी का लोगो लगाए हैं, गुड न्यूज बता रहे हैं, सभी लोग ऐसे तमाम कमेंट आते हैं, देख लीजिए। ये देखिए लिखना है कितना बढ़ेगा भाई साहब, तो यहाँ पे राजेश मौर्य जी का मैसेज है। तो मैं कहना चाहूंगा कितना बढ़ेगा ये मुख्यमंत्री जी ही जानते हैं। कारण आपको मैं बता दूंगा कि क्यों किसी को नहीं पता कि कितना बढ़ेगा। अगर मुख्यमंत्री जी कह दें, पहले ही कह दें, मान लीजिए वो दो हज़ार बढ़ाने वाले हैं, मान लीजिए बढ़ेगा, अभी कोई भरोसा नहीं कितना बढ़ेगा, तो अगर मान लीजिए दो सौ बढ़ाने वाले हैं या पाँच हज़ार या पाँच सौ, कुछ भी समझ लीजिए, यानी कि अगर कम अमाउंट बढ़ाने वाले हैं, मान लीजिए पाँच सौ थोड़ी देर के लिए मान लीजिए, लेकिन ये एक्चुअली नहीं है। और तो ऐसे में क्या होगा, हम सब दुखी होंगे और हम सब विरोध करें कि हमें इतना नहीं चाहिए। तो इस वजह से वो कुछ भी खोलना नहीं चाहते हैं पहले, लेकिन बजट आ चुका है, उनके हिसाब से जितना देना चाहिए था उतना तो वो देंगे, इस पर हम कोई सवाल जवाब भी नहीं कर सकते। और मुझे ऐसा लगता है कि हम सबको खुशी खुशी वो चीज़ को लेना भी चाहिए, और ताकि जो दे रहे उसको पहले ले लो। बहुत से संगठन क्या होते थे, अगर कुछ सरकार बढ़ाने वाली होती थी तो उसको रोक देते थे, ये सब चीज़ें नहीं चलेंगी। जितना सरकार अभी दे रहे, जिस हिसाब से उनके पास बजट है, क्योंकि उनको पूरा प्रदेश देखना है, देश देखना है, तो आप समझ रहे हैं, तो जितना वो दे रहे हैं उतना ले लीजिए। लेकिन हम क्या अपनी चीज़ों को, जो हमारी प्रोग्रेस है, जो हम मांगने की एक तरह से, यानी कि सरकार से गुहार लगाने की और समय के हिसाब से मानदेय बढ़ाने की, वो तो चीज़ें आप चलाते रहेंगे, वो आपकी चलती रहेंगी। तो अभी जितना दे रहे हैं उतना तो कम से कम हम लोग ले सकते हैं, उसको नकारते नहीं है। और मुझे उम्मीद है कि सरकार जो भी करेगी सम्मानजनक लायक करेगी और कुछ अच्छा करेगी, जिससे जीने लायक, जिसको पैसा बोलते हैं। तो पहले हम कामना करते हैं कि जीने लायक दिया जाए, क्योंकि आज 2019 के टाइम पर 4000 अगर मिल रहा है तो वो जीने लायक नहीं है। तो इससे अमाउंट में बढ़ाना चाहता था ताकि इन लोगों के साथ शोषण और अन्याय जो हो रहा था वो ना हो। तो मैं इसीलिए बराबर वीडियो बना रहा था कि जीने लायक इनको सरकार दे दे, उसके बाद में जैसा सरकार के पास होगा सरकार वैसे खुद ही बढ़ाती चली जाएगी। आप लोगों अपने अच्छे काम करिए। और बाकी के मैं फिर कहना चाहूंगा, ऐसे लोगों के चक्कर में बिल्कुल ना पड़िए जो बराबर आप लोगों पर राजनीति करते रहते हों। तो ये तमाम चीजें हैं जिनसे आपको गुजरना है और समझना है। तो यहाँ पे मैं फिर एक बार कहना चाहूंगा, मानदेय 21 फरवरी को बढ़ेगा। अगर अभी भी किसी को गंदे कमेंट करता है, यानी कि कहता है कि भरोसा नहीं है, ये है सब वो है, तो भैया मैं कुछ नहीं कह सकता हूं, मैं बस सच्चाई है मैं वही बता सकता हूं। और सरकार करती है या नहीं करती है वो उन पर भी है, क्योंकि उनके भी कर्म है, हमारे भी कर्म है। हमारा कर्म है जो भी सरकार वहां कहती है या जो भी बात होती है मैं सच्चाई से आपके सामने रख देता हूँ। और मैंने कभी आप तक कहा कि इतना सरकार मानदेय बढ़ाएगी? जब सरकार ने ही नहीं कहा है तो हम कैसे बता दें कि इतना मानदेय बढ़ जाएगा। तो जितना वो बढ़ाएंगे उतना 21 तारीख को खुद पता चलेगा वो क्या कहते हैं 21 तारीख को। वार्ता बहुत बार हुई मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री जी से, उन्होंने बस यही कहा कि हमारे आपकी जो समस्याएं हैं वो हमारे सामने विचाराधीन है और हम जरूर कुछ ना कुछ करेंगे। तो मुझे भरोसा था कि वो कुछ ना कुछ करेंगे, वो सोच रहे हैं, इसीलिए हम भी लगे रहे। क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, अगर कुछ भी काम है, मान लीजिए पढ़ाई ही है, अगर पढ़ाई आप पढ़ते हैं कुछ समय के लिए आप रख देते हैं किताबें, फिर आप भूलने लगते हैं, यही चीज़ें होती हैं। अगर आप आवाज़ आपने उठाई है तो वो आवाज़ फिर रुकनी नहीं चाहिए जब तक आपको सफलता ना मिल जाए। मेरी बातों को यहाँ पे समझना। तो हम लोग यही नीतियों पर चलते रहे कि अगर हमको आवाज़ उठाई हम लोगों ने तो हम इसको बंद नहीं करना है, फिर चाहे लोग कितना भी रोके। बहुत से यूट्यूबरों के गंदे कमेंट आए, बहुत बहुत ने तो गालियां तक लिखी। क्यों लिखी? वो चाहते थे कि ये इन चीज़ों से परेशान होकर के वीडियो बनाना बंद कर दे। मेन चीज़ ये है उनकी, क्योंकि वो जलते हैं, हमारी कामयाबी से जलते हैं, आपके साथ से जलते हैं, क्योंकि आपकी लाइक और आपके कमेंट सब बता देते हैं कि आपको चैनल वाले पर और मुझ पर भरोसा कितना है। क्योंकि मैं सच्चाई दिखाता हूं तो आप सच के पास ही तो जाएंगे, हर सच्चा इंसान सच्चे इंसान को ही ढूंढता है। तो ये चीजें हैं, तो उन लोगों को जलन होती थी, वो लोग गंदे कमेंट करते थे, भड़काते थे, ये सब करते थे ताकि यहाँ की जनता परेशान हो। लेकिन हम अपनी उम्मीद पर बढ़ते रहे आगे, और आप देखते हैं आज के टाइम पे कितने लोग हैं वीडियो देख रहे हैं। और मैं हमेशा ये कहता रहा कि शेयर करिए, शेयर करने का और कोई मकसद नहीं है, शेयर करने का यही मेरा मकसद है। मैं साफ साफ बोलता हूं, मैं झूठ नहीं बोलता। जितने ज़्यादा लोग यहाँ पे जुड़ेंगे उतनी ज़्यादा आपकी आवाज़ उठेगी और उतनी ज़्यादा वहाँ पे सरकार भी देखती है कि कितने लोग वीडियो देख रहे हैं, क्या वहाँ पे बोला जा रहा है, क्या लोगों की भावनाएं बढ़ रही हैं, लोग किधर जा रहे हैं, लोग क्या सोच रहे हैं, ये सब चीज़ें हैं। तो आप लोग जब जुड़ेंगे, आप लोगों की शेयर होंगे, लाइक होंगी, सोशल मीडिया पर आपका ही क्रेज होगा। और मैं गलत आवाज़ भी नहीं उठाता हूं, जो जीने लायक पैसा सरकार से हम मांगते थे वही उम्मीद के साथ हम आगे बढ़ते थे। तो आज वो टाइम आ गया है कि आपकी मेहनत जो आप लाइक करते हो, शेयर करते हो, कमेंट करते हो, वो रंग ला रही है। लेकिन ये उत्तर प्रदेश की सरकार जो हमारी है उनसे बहुत उम्मीदें थी और मुझे लगता है कि योगी जी जो उम्मीदें थी उन पर वो खरे उतरेंगे और 21 तारीख को पैसा देखते हैं सम्मानजनक और जीने लायक देगी। लेकिन अभी ये कुछ नहीं कह सकते हैं कि वो कितना पैसा बढ़ाएंगी। कमेंट बहुत आएंगे, इस वीडियो में भी आएंगे, सर कितना होगा, कुछ तो अनुमान होगा, लेकिन मैं कुछ भी अनुमान के आधार पर नहीं बताना चाहता। मैं सच्चाई दिखाना चाहता हूं। सच्चाई वही होगी जो हमारे मुख्यमंत्री जी खुद ही बोलेंगे और वही आप लोग सुनेंगे। मैंने बजट में मुख्यमंत्री जी ने कहा था अतिरिक्त मानदेय की व्यवस्था कर ली है, अतिरिक्त की कही थी उन्होंने, मुझे भरोसा था कि अतिरिक्त बढ़ेगा, लेकिन मैं साफ साफ चाहता था कि ताकि हमारी ये जो जनता है वो भड़के ना, उनको कोई दूसरा भड़का ना पाए। उसके लिए ठोस और अच्छे सबूतों की जरूरत होती है जो कि सोशल मीडिया पे नहीं थे। मैं चाहता था मुख्यमंत्री जी अपने मुंह से बोलें, साफ साफ बोल दें और कह दें इन जनता को, ताकि भरोसा हो जाए कि इतना मानदेय हम बढ़ाने वाले हैं। तो वो बोला नहीं गया, लेकिन विधानसभा में जो मुख्यमंत्री जी ने बोला वो वाकई का वाक जो है तारीफ के लायक था। उन्होंने साफ साफ कह दिया था केंद्र ने इतना बढ़ाया, इतना इतना सब हो चुका है, उसके बावजूद भी हम फिर से बढ़ाने वाले हैं। तब मुझे पूरा यकीन हो गया कि 21 तारीख को, यकीन तो पहले ही था, लेकिन मैं यकीन आप लोगों का बढ़ाना चाहता हूं यहाँ पे, समझ रहे हैं, क्योंकि हमारा दिमाग खुद ही वहां पे है जहां पे आप लोगों को हम लाना चाहते हैं। आप भी उस स्तर पर आइए और उस स्तर से सोचिए। जो सरकार सत्ता में है वो अच्छी है, वो बहुत अच्छे काम कर रही है, बस समझने की जरूरत है। सरकार हर अच्छे नियम लागू करती है। अब आप ऐसे ही ले लीजिए, मोदी जी ने कहा किसानों को हम 6000 सालाना देंगे रुपए, उसके लिए योजना आ नहीं पाई और लेखपाल लोग क्या कर रहे हैं आपको मैं बताना चाहूंगा। खुला वीडियो वायरल हो रहे हैं, रुपए ले रहे हैं सौ सौ दो दो सौ, गांव में प्रधान सौ सौ दो सौ दो दो सौ गांव वाले खुद ही दे रहे हैं। तो बढ़ावा हम लोग दे रहे हैं ना, जनता दे रही है भ्रष्टाचारी को, तो क्यों आप पैसे देते हो? वो लोग सोच रहे हैं हमारा छह हजार रुपया कहीं चूक ना जाए और प्रधान जी को पहले ही पकड़ा दो। ये सब चीजें खुला चल रही है। मैं कहना चाहूंगा वीडियो तमाम आते हैं तो दिखाए क्यों नहीं जाते, यही सवाल उठता है। बहुत से लोग नहीं डालते हैं, लेकिन मैं जानता हूं इन चीजों को मैं करके कुछ नहीं होगा, उनको पकड़ेंगे फिर उनको छोड़ देंगे। तो अगर सोच बदलनी है तो उन अधिकारियों को पकड़ाने से सोच नहीं बदलेगी, आप जनता के दिमाग को बदलें, वो ऐसे काम ना करें, अपने आप भ्रष्टाचारी रुक जाएगी। तो संकल्प आप लीजिए ना, जो सही है वो मैं सच्चाई दिखा रहा हूं। मैं चाह रहा हूं लोग मुझ, मुझको जाने और मेरी द्वारा जो वीडियो बनाई जाती है उनको भी समझें। मैं चाहता हूं भ्रष्टाचारी ऐसे नहीं मिटेगी, मैं जानता भी हूं, क्योंकि आप एक बाबू को पकड़ाएंगे, एक लेखपाल को पकड़ाएंगे जो गलत काम कर रहे हैं, इससे दूसरे फिर खड़े हो जाएंगे। लेकिन अगर हमारी जनता समझदार हो, वो खुद ही घूस के तौर पर जो पैसे दिए जाते हैं वो देना बंद कर दे, तो वो क्या कहाँ से मांगेंगे? वो जेब से तो निकालेंगे नहीं। जो सरकार ने योजना लॉन्च की है उसमें एक पैसा भी जब वो नहीं मांग रहे हैं सरकार, तो फिर क्यों हम दें? और उनको काम करने पड़ेंगे, उन, उनसे काम जबरदस्ती कराएंगे, क्यों नहीं करेंगे? बिना पैसों के ही काम करेंगे। लेकिन आप पहले जागरूक तो हो जाइए उस हिसाब से। और इससे दोष किस पर लगता है? हमारी सरकारों पर लगता है कि इस सरकार में भ्रष्टाचारी हो रही। सरकार में भ्रष्टाचारी नहीं होती है, भ्रष्टाचारी हम लोग फैलाते हैं, हमारे कारण ही होती है। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा हो और भरोसा अगर हो कि किस तारीख को ये सब होगा तो मुझे कमेंट जरूर करिए। आप लोगों के मुझे कमेंट का इंतजार है। धन्यवाद।